यह खबर सोशल मीडिया की है जो आम जनमानस अपने विचार को सोशल मीडिया पर प्रस्तुत करती है। धन्यवाद।
आप Sonia Gandhi को कितना जानते हैं, पूरा वीडियो देखें और शेयर करें। अब भूमिका बांधने की आवश्यकता नहीं है और समय भी नहीं है, हमें सीधे मुख्य मुद्दे पर आ जाना चाहिए। भारत की खुफिया एजेंसी RAW, जिसका गठन सन 1968 में हुआ, ने विभिन्न देशों की गुप्तचर एजेंसियों जैसे अमेरिका की सीआईए, रूस की केजीबी, इसराइल की मोसाद और फ्रांस तथा जर्मनी में अपने पेशेगत संपर्क बढ़ाए और एक नेटवर्क खड़ा किया। इन खुफिया एजेंसियों के अपने अपने सूत्र थे और वे आतंकवाद, घुसपैठ और चीन के खतरे के बारे में सूचनाएं आदान प्रदान करने में सक्षम थी। लेकिन RAW ने इटली की खुफिया एजेंसियों से इस प्रकार का कोई सहयोग या गठजोड़ नहीं किया था, क्योंकि RAW के वरिष्ठ जासूसों का मानना था कि इटालियन खुफिया एजेंसियां भरोसे के काबिल नहीं है और उनकी सूचनाएं देने की क्षमता पर भी उन्हें संदेह था। सक्रिय राजनीति में राजीव खान गांधी का प्रवेश हुआ 1980 में संजय की मौत के बाद। RAW की नियमित ब्रीफिंग में राजीव गांधी भी भाग लेने लगे थे। ब्रीफिंग कहते हैं उस संक्षिप्त बैठक को जिसमें RAW या सीबीआई या पुलिस या कोई और सरकारी संस्था प्रधानमंत्री या गृहमंत्री को अपनी रिपोर्ट देती है। जबकि राजीव गांधी सरकार में किसी पद पर नहीं थे, तब वो सिर्फ कांग्रेस महासचिव था। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए तो हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। राजीव गांधी चाहता था कि अरुण nehru और अरुण सिंह भी RAW की इन बैठकों में शामिल हो। RAW के कुछ वरिष्ठ अधिकारियों ने दबी जुबान में इस बात का विरोध किया था, चूंकि राजीव गांधी किसी अधिकृत पद पर नहीं थे, लेकिन इंदिरा खान गांधी ने RAW से उन्हें इसकी अनुमति देने को कह दिया था। फिर भी RAW ने इंदिरा जी को स्पष्ट कर दिया था कि इन लोगों के नाम इस ब्रीफिंग के रिकॉर्ड में नहीं आएंगे। उन बैठकों के दौरान राजीव गांधी सतत RAW पर दबाव डालते रहते कि वे इटालियन खुफिया एजेंसियों से भी गठजोड़ करें। राजीव गांधी ऐसा क्यों चाहते थे? या क्या वे इतने अनुभवी थे कि उन्हें इटालियन एजेंसियों के महत्व का पता भी चल गया था? ऐसा कुछ नहीं था। इसके पीछे एकमात्र कारण थी उस राजीव की लुगाई Sonia Gandhi. राजीव गांधी ने सोनिया से सन 1968 में विवाह किया था और हालांकि RAW मानती थी कि इटली की एजेंसी से गठजोड़ सिवाय पैसे और समय की बर्बादी के अलावा कुछ नहीं है, राजीव लगातार दबाव बनाए रहे।
अंततः 10 वर्षों से भी अधिक समय के पश्चात RAW ने इटली की खुफिया संस्था से गठजोड़ कर लिया। क्या आप जानते हैं कि RAW और इटली के जासूसों की पहली आधिकारिक मीटिंग की व्यवस्था किसने की? जी हाँ, Sonia Gandhi ने। सीधी सी बात यह है कि वह इटली के जासूसों के निरंतर संपर्क में थी। एक मासूम गृहिणी जो राजनैतिक और प्रशासनिक मामलों से अलिप्त हो और उसके इटालियन खुफिया एजेंसियों के गहरे संबंध हो, यह सोचने वाली बात है। वह भी तब जबकि उन्होंने भारत की नागरिकता नहीं ली थी, वह उन्होंने बहुत बाद में ली। प्रधानमंत्री के घर में रहते हुए, जबकि राजीव खुद सरकार में नहीं था। हो सकता है कि RAW इसी कारण से इटली की खुफिया एजेंसी से गठजोड़ करने में कतरा रहा हो, क्योंकि ऐसे किसी भी सहयोग के बाद उन जासूसों की पहुंच सिर्फ RAW तक न रहकर प्रधानमंत्री कार्यालय तक हो सकती थी। जब पंजाब में आतंकवाद चरम पर था तब सुरक्षा अधिकारियों ने इंदिरा गांधी को बुलेट प्रूफ कार में चलने की सलाह दी। इंदिरा गांधी ने एम्बेसडर कारों को बुलेट प्रूफ बनवाने के लिए कहा। उस वक्त भारत में बुलेट प्रूफ कारें नहीं बनती थी, इसलिए एक जर्मन कंपनी को कारों को बुलेट प्रूफ बनाने का ठेका दिया गया। जानना चाहते हैं उस ठेके का बिचौलिया कौन था? वाल्टर विंसी, Sonia Gandhi की बहन अनुष्का का पति। RAW को हमेशा यह शक था कि उसे इसमें कमीशन मिला था, लेकिन कमीशन से भी गंभीर बात यह थी कि इतना महत्वपूर्ण सुरक्षा संबंधी कार्य उस सोनिया के मार्फत दिया गया। इटली का प्रभाव सोनिया दिल्ली तक लाने में कामयाब रही थी, जबकि इंदिरा गांधी जीवित थी। दो साल बाद 1986 में ये वही वाल्टर विंसी महाशय थे जिन्हें एसपीजी को इटालियन सुरक्षा एजेंसियों द्वारा प्रशिक्षण दिए जाने का ठेका मिला, और आश्चर्य की बात यह कि इस सौदे के लिए उन्होंने नगद भुगतान की मांग की और वह सरकारी तौर पर किया भी गया। यह नगद भुगतान पहले एक RAW अधिकारी के हाथों जिनेवा, स्विट्जरलैंड पहुंचाया गया, लेकिन वाल्टर विंसी ने जिनेवा में पैसा लेने से मना कर दिया और RAW के अधिकारी से कहा कि वह ये पैसा मिलान, इटली में चाहता है। विंसी ने उस अधिकारी को कहा कि वह स्विस और इटली के कस्टम से उन्हें आराम से निकलवा देगा और यह कैश चेक नहीं किया जाएगा। RAW के उस अधिकारी ने उसकी बात नहीं मानी और अंततः वह भुगतान इटली में भारतीय दूतावास के जरिए किया गया। इस नगद भुगतान के बारे में तत्कालीन कैबिनेट सचिव बीजी देशमुख ने अपनी हालिया किताब में उल्लेख किया है, हालांकि वह तथाकथित ट्रेनिंग घोर असफल रही और सारा पैसा लगभग व्यर्थ चला गया। इटली के जो सुरक्षा अधिकारी भारतीय एसपीजी कमांडो को प्रशिक्षण देने आए थे, उनका रवैया जवानों के प्रति बेहद रूखा था। एक जवान को तो उस दौरान थप्पड़ भी मारा गया। RAW अधिकारियों ने यह बात राजीव गांधी को बताई और कहा कि इस व्यवहार से सुरक्षा बलों के मनोबल पर विपरीत प्रभाव पड़ रहा है और उनकी खुद की सुरक्षा व्यवस्था भी ऐसे में खतरे में पड़ सकती है। घबराए हुए राजीव ने तत्काल वह ट्रेनिंग रुकवा दी, लेकिन वह ट्रेनिंग का ठेका लेने वाले विंसी को तब तक भुगतान किया जा चुका था। Asterisk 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 asterisk. Rajiv Gandhi की हत्या के बाद तो Sonia Gandhi पूरी तरह से इटालियन और पश्चिमी सुरक्षा अधिकारियों पर भरोसा करने लगी, खासकर उस वक्त जब राहुल और प्रियंका यूरोप घूमने जाते थे। सन 1985 में जब राजीव सपरिवार फ्रांस गए थे, तब RAW का एक अधिकारी जो फ्रेंच बोलना जानता था, उनके साथ भेजा गया था ताकि फ्रेंच सुरक्षा अधिकारियों से तालमेल बनाया जा सके। लियोन, फ्रांस में उस वक्त एसपीजी अधिकारियों में हड़कंप मच गया जब पता चला कि राहुल और प्रियंका गुम हो गए हैं। भारतीय सुरक्षा अधिकारियों को विंसी ने बताया कि चिंता की कोई बात नहीं है, दोनों बच्चे जोस वाल्डेमारो के साथ हैं, जो कि सोनिया की एक और बहन नादिया के पति हैं। विंसी ने उन्हें यह भी कहा कि वे वाल्डेमारो के साथ स्पेन चले जाएंगे, जहां स्पेनिश अधिकारी उनकी सुरक्षा संभाल लेंगे। भारतीय सुरक्षा अधिकारी यह जानकर अचंभित रह गए कि न केवल स्पेनिश बल्कि इटालियन सुरक्षा अधिकारी उनके स्पेन जाने के कार्यक्रम के बारे में जानते थे। जाहिर है कि एक तो Sonia Gandhi तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव के एहसानों के तले दबना नहीं चाहती थी और वे भारतीय सुरक्षा एजेंसियों पर विश्वास नहीं करती थी। इसका एक और सबूत इससे भी मिलता है कि एक बार सन 1986 में जिनेवा स्थित RAW के अधिकारी को वहां के पुलिस कमिश्नर जैक कुंजी ने बताया कि जिनेवा से दो वीआईपी बच्चे इटली सुरक्षित पहुंच चुके हैं। खिसियाए हुए RAW अधिकारी को तो इस बारे में कुछ मालूम ही नहीं था। जिनेवा का पुलिस कमिश्नर उस RAW अधिकारी का मित्र था, लेकिन यह अलग से बताने की जरूरत नहीं थी कि वे वीआईपी बच्चे कौन थे। वे कार से वाल्टर विंसी के साथ जिनेवा आए थे और स्विस पुलिस तथा इटालियन अधिकारी निरंतर संपर्क में थे, जबकि RAW अधिकारी को सिरे से कोई सूचना ही नहीं थी। है ना हास्यास्पद लेकिन चिंताजनक।
उस स्विस पुलिस कमिश्नर ने ताना मारते हुए कहा कि तुम्हारे प्रधानमंत्री की पत्नी तुम पर विश्वास नहीं करती और उनके बच्चों की सुरक्षा के लिए इटालियन एजेंसी से सहयोग करती है। बुरी तरह से अपमानित RAW के अधिकारी ने अपने वरिष्ठ अधिकारियों से इसकी शिकायत की, लेकिन कुछ नहीं हुआ। अंतर्राष्ट्रीय खुफिया एजेंसियों के गुट में तेजी से यह बात फैल गई थी कि Sonia Gandhi भारतीय अधिकारियों, भारतीय सुरक्षा और भारतीय दूतावासों पर बिल्कुल भरोसा नहीं करती है और यह निश्चित ही भारत की छवि खराब करने वाली बात थी। राजीव की हत्या के बाद तो उनके विदेश प्रवास के बारे में विदेशी सुरक्षा एजेंसियां एसपीजी से अधिक सूचनाएं पा जाती थी और भारतीय पुलिस और RAW उनका मुंह देखते रहते थे। ओटावियो क्वारोची के बार-बार मक्खन की तरह हाथ से फिसल जाने का कारण समझ में आया। उनके निजी सचिव विंसेंट जॉर्ज सीधे पश्चिमी सुरक्षा अधिकारियों के संपर्क में रहते थे। RAW अधिकारियों ने इसकी शिकायत नरसिम्हा राव से की थी, लेकिन जैसी कि उनकी आदत थी वे मौन साध कर बैठ गए। संक्षेप में तात्पर्य यह कि जब एक गृहिणी होते हुए भी वे गंभीर सुरक्षा मामलों में अपने परिवार वालों को ठेका दिलवा सकती हैं, राजीव गांधी और इंदिरा गांधी के जीवित रहते RAW को इटालियन जासूसों से सहयोग करने को कह सकती हैं, सत्ता में ना रहते हुए भी भारतीय सुरक्षा अधिकारियों पर अविश्वास दिखा सकती हैं, तो अब जबकि सारी सत्ता और ताकत उनके हाथों में है, वे क्या-क्या कर सकती हैं, बल्कि क्या नहीं कर सकती। हालांकि मैं भारत की बहू हूँ और मेरे खून की अंतिम बूंद भी भारत के काम आएगी आदि वे यदाकदा बोलती रहती है, लेकिन यह असली सोनिया नहीं है। समूचा पश्चिमी जगत, जो कि जरूरी नहीं कि भारत का मित्र ही हो, इस धंधे वाली सोनिया के बारे में सब कुछ जानता है, लेकिन हम भारतीय लोग सोनिया के बारे में कितना जानते हैं। भारत भूमि पर जन्म लेने वाला व्यक्ति चाहे कितने ही वर्ष विदेश में रह ले, स्थायी तौर पर बस जाए, लेकिन उसका दिल हमेशा भारत के लिए धड़कता है। और इटली में जन्म लेने वाले व्यक्ति का Sonia Khan Gandhi, Antonio, Italy, RAW, खुफिया एजेंसी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी। Sonia Gandhi भारत की प्रधानमंत्री बनने के योग्य हैं या नहीं, इस प्रश्न का धर्मनिरपेक्षता या हिंदू राष्ट्रवाद या भारत की बहुलवादी संस्कृति से कोई लेना देना नहीं है। इसका पूरी तरह से नाता इस बात से है कि उनका जन्म इटली में हुआ, लेकिन यही एक बात नहीं है। सबसे पहली बात तो यह कि देश के सबसे महत्वपूर्ण पद पर आसीन कराने के लिए कैसे और क्यों ऐसी खतरनाक धंधेवाली पर भरोसा किया जाए।
सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक रैली में इस सोनिया ने कहा था कि अपनी आखिरी सांस तक मैं भारतीय हूँ। बहुत ही उच्च विचार है, लेकिन तथ्यों के आधार पर यह बेहद खोखला ठहरता है। अब चूंकि वे देश के एक खास परिवार से हैं और प्रधानमंत्री पद के लिए बेहद आतुर हैं, जी हाँ, तब ये एक सामाजिक व्यक्तित्व बन जाती है और उनके बारे में जानने का हक सभी को है। 14 मई 2004 तक ये प्रधानमंत्री बनने के लिए जीतोड़ कोशिश करती रही, यहाँ तक कि एक बार तो पूर्ण समर्थन न होने के बावजूद वे दावा पेश करने चल पड़ी थी, लेकिन 14 मई 2004 को राष्ट्रपति कलाम साहब द्वारा कुछ असुविधाजनक प्रश्न पूछ लिए जाने के बाद यकायक 17 मई आते आते उनमें वैराग्य भावना जागृत हो गई और वे खामख्वाह त्याग और बलिदान की प्रतिमूर्ति बना दी गई चमचों द्वारा। कलाम साहब को दूसरा कार्यकाल न मिलने के पीछे यह एक बड़ी वजह है, ठीक वैसे ही जैसे सोनिया ने प्रणब मुखर्जी को राष्ट्रपति इसलिए नहीं बनवाया क्योंकि इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद राजीव के प्रधानमंत्री बनने का इसने विरोध किया था। और अब एक तरफ कठपुतली प्रधानमंत्री और जीहुजूर राष्ट्रपति दूसरी तरफ होने के बाद अगले चुनावों के पश्चात सोनिया को प्रधानमंत्री बनने से कौन रोक सकता है। बहरहाल Sonia Gandhi उर्फ माइनो भले ही आखिरी सांस तक भारतीय होने का दावा करती रहें, भारत की भोली भाली जनता को इंदिरा स्टाइल में सिर पर पल्ला ओढ़ कर नमस्कार आदि दो चार हिंदी शब्द बोल ले, लेकिन यह सच्चाई है कि सन उन्नीस सौ चौरासी तक उन्होंने इटली की नागरिकता और पासपोर्ट नहीं छोड़ा था, शायद कभी जरूरत पड़ जाए। राजीव और सोनिया का विवाह हुआ था सन 1968 में। भारत के नागरिकता कानूनों के मुताबिक, जो कानून भाजपा या कम्युनिस्टों ने नहीं बल्कि कांग्रेसियों ने ही सन 1950 में बनाए, सोनिया को पाँच वर्ष के भीतर भारत की नागरिकता ग्रहण कर लेना चाहिए था, अर्थात सन 1974 तक, लेकिन यह काम उन्होंने किया 10 साल बाद। यह कोई नजरअंदाज कर दिए जाने वाली बात नहीं है। इन पंद्रह वर्षों में दो मौके ऐसे आए जब सोनिया अपने आप को भारतीय साबित कर सकती थी। पहला मौका आया था सन 1971 में जब Pakistan से युद्ध हुआ, बांग्लादेश को तभी मुक्त करवाया गया था। उस वक्त आपातकालीन आदेशों के तहत इंडियन एयरलाइंस के सभी पायलटों की छुट्टियां रद्द कर दी गई थी ताकि आवश्यकता पड़ने पर सेना को किसी भी तरह की रसद आदि पहुंचाई जा सके। सिर्फ एक पायलट को इससे छूट दी गई थी, जी हाँ, राजीव खान गांधी, जो उस वक्त भी एक पूर्णकालिक पायलट थे।
जब सारे भारतीय पायलट अपनी मातृभूमि की सेवा में लगे थे तब सोनिया अपने पति और दोनों बच्चों के साथ इटली की सुरम्य वादियों में थी। वे वहां से तभी लौटीं जब जनरल नियाजी ने समर्पण के कागजों पर दस्तखत कर दिए। दूसरा मौका आया सन 1977 में जब यह खबर आई कि इंदिरा गांधी चुनाव हार गई हैं और शायद जनता पार्टी सरकार उनको गिरफ्तार करे और उन्हें परेशान करे। माइनो मैडम ने तत्काल अपना सामान बांधा और अपने दोनों बच्चों सहित दिल्ली के चाणक्यपुरी स्थित इटालियन दूतावास में जा छिपी। इंदिरा गांधी, संजय गांधी और एक और बहू मेनका के संयुक्त प्रयासों और मानव नॉवल के बाद वे घर वापस लौटी। उन्नीस सौ चौरासी में भी भारतीय नागरिकता ग्रहण करना उनकी मजबूरी इसलिए थी कि राजीव गांधी के लिए यह बड़ी शर्म और असुविधा की स्थिति होती कि एक भारतीय प्रधानमंत्री की पत्नी इटली की नागरिक है। भारत की नागरिकता लेने की दिनांक भारतीय जनता से बड़ी ही सफाई से छिपाई गई। भारत का कानून अमेरिका, जर्मनी, फिनलैंड, थाईलैंड या सिंगापुर आदि देशों जैसा नहीं है जिसमें वहां पैदा हुआ व्यक्ति ही उच्च पदों पर बैठ सकता है। भारत के संविधान में यह प्रावधान इसलिए नहीं है कि इसे बनाने वाले धर्मनिरपेक्ष नेताओं ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि आज़ादी के 60 वर्ष के भीतर ही कोई विदेशी मूल का व्यक्ति प्रधानमंत्री पद का दावेदार बन जाएगा। लेकिन कलाम साहब ने आसानी से धोखा नहीं खाया और उनसे सवाल कर लिए, सोनिया की नौकरानी की हैसियत वाली प्रतिभा ताई कितने सवाल कर पाती है, यह सभी जानते थे, जानते हैं। संविधान के मुताबिक सोनिया प्रधानमंत्री पद की दावेदार बन सकती हैं, जैसे कि मैं या कोई और। लेकिन भारत के नागरिकता कानून के मुताबिक व्यक्ति तीन तरीकों से भारत का नागरिक हो सकता है। पहला जन्म से, दूसरा रजिस्ट्रेशन से और तीसरा प्राकृतिक कारणों, भारतीय से विवाह के बाद पाँच वर्ष तक लगातार भारत में रहने पर। इस प्रकार मैं और Sonia Gandhi दोनों भारतीय नागरिक हैं, लेकिन मैं जन्म से भारत की नागरिक हूं और मुझसे यह कोई नहीं छीन सकता, जबकि सोनिया के मामले में उनका रजिस्ट्रेशन रद्द किया जा सकता है। वे भले ही लाख दावा करें कि वे भारतीय बहू हैं, लेकिन उनका नागरिकता रजिस्ट्रेशन भारत के नागरिकता कानून की धारा 10 के तहत तीन उपधाराओं के कारण रद्द किया जा सकता है। अब उन्होंने नागरिकता का रजिस्ट्रेशन धोखाधड़ी या कोई तथ्य छुपाकर हासिल किया हो, ब वह नागरिक भारत के संविधान के प्रति बेईमान हो या स रजिस्टर्ड नागरिक युद्धकाल के दौरान दुश्मन देश के साथ किसी भी प्रकार के संपर्क में रहा हो। इन मुद्दों पर डॉ सुब्रमण्यम स्वामी काफी काम कर चुके हैं और अपनी पुस्तक में उन्होंने इसका उल्लेख भी किया है, जो आप पाएंगे इन अनुवादों के तीसरे भाग में। राष्ट्रपति कलाम साहब के दिमाग में एक और बात निश्चित ही चल रही होगी, वह यह कि इटली के कानूनों के मुताबिक वहां का कोई भी नागरिक दोहरी नागरिकता रख सकता है। भारत के कानून में ऐसा नहीं है और अब तक यह बात सार्वजनिक नहीं हुई है कि सोनिया ने अपना इटली वाला पासपोर्ट और नागरिकता कब छोड़ी। ऐसे में वह भारत की प्रधानमंत्री बनने के साथ-साथ इटली की भी प्रधानमंत्री बनने की दावेदार हो सकती हैं। अंत में एक और मुद्दा, अमेरिका के संविधान के अनुसार सर्वोच्च पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति को अंग्रेजी आना चाहिए, अमेरिका के प्रति वफादार हो तथा अमेरिकी संविधान और शासन व्यवस्था का जानकार हो। भारत का संविधान भी लगभग मिलता-जुलता ही है, लेकिन सोनिया किसी भी भारतीय भाषा में निपुण नहीं है। अंग्रेजी में भी उसकी भारत के प्रति वफादारी भी मात्र 22-23 साल पुरानी ही है और उसे भारतीय संविधान और इतिहास की कितनी जानकारी है यह तो सभी जानते हैं। जब कोई नया प्रधानमंत्री बनता है तो भारत सरकार का पत्र सूचना ब्यूरो पीआईबी उनका बायोडाटा और अन्य जानकारियां एक पैम्फलेट में जारी करता है। आज तक उस पैम्फलेट को किसी ने भी ध्यान से नहीं पढ़ा, क्योंकि जो भी प्रधानमंत्री बना उसके बारे में जनता, प्रेस और यहाँ तक कि छुटभैये नेता तक नक्शिक जानते हैं। यदि भगवान न करे सोनिया प्रधानमंत्री पद पर आसीन हुई तो पीआईबी के उस विस्तृत पैम्फलेट को पढ़ना बेहद दिलचस्प होगा। आखिर भारतीयों को यह जानना ही होगा कि सोनिया का जन्म दरअसल कहाँ हुआ, उनके माता-पिता का नाम क्या है और उनका इतिहास क्या है, वे किस स्कूल में पढ़ी, किस भाषा में वे अपने को सहज पाती है, उनका मनपसंद खाना कौन सा है, हिंदी फिल्मों का कौन सा गायक उन्हें अच्छा लगता है, किस भारतीय कवि की कविताएं उन्हें लुभाती हैं। क्या भारत के प्रधानमंत्री के बारे में इतना भी नहीं जानना चाहिए? राजीव से विवाह के बाद सोनिया और उनके इटालियन मित्रों को स्नैम प्रोगेती की ओट्टावियो क्वात्रोची से भारी भरकम राशियां मिली। वह भारतीय कानूनों से बेखौफ होकर दलाली में रुपए कूटने लगा। कुछ ही वर्षों में माइनो परिवार जो गरीबी के भंवर में फंसा था, अचानक करोड़पति अरबपति हो गया। लोकसभा के नयनवेले सदस्य के रूप में जब 19 नवंबर 1974 को संसद में ही तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी से पूछा था कि क्या आपकी बहू Sonia Gandhi, जो कि अपने आप को एक इंश्योरेंस एजेंट बनाती है, वे खुद को Oriental Fire and Insurance Company की एजेंट बताती थी, प्रधानमंत्री आवास का पता उपयोग कर रही है।
जबकि यह अपराध है क्योंकि वे एक इटालियन नागरिक हैं और यह विदेशी मुद्रा उल्लंघन का मामला भी बनता है। तब संसद में बहुत शोरगुल मचा। श्रीमती इंदिरा गांधी गुस्सा तो बहुत हुई, लेकिन उनके सामने और कोई विकल्प नहीं था, इसलिए उन्होंने लिखित में यह बयान दिया कि यह गलती से हो गया था और सोनिया ने इंश्योरेंस कंपनी से इस्तीफा दे दिया है। मेरे प्रश्न पूछने के बाद। लेकिन सोनिया का भारतीय कानूनों को लतियाने और तोड़ने का यह सिलसिला यहीं खत्म नहीं हुआ। 1977 में जनता पार्टी सरकार द्वारा उच्चतम न्यायालय के जस्टिस एसी गुप्ता के नेतृत्व में गठित आयोग ने जो रिपोर्ट सौंपी थी, उसके अनुसार मारुति कंपनी, जो उस वक्त गांधी परिवार की मिल्कियत था, ने फेरा कानूनों, कंपनी कानूनों और विदेशी पंजीकरण कानून के कई गंभीर उल्लंघन किए, लेकिन ना तो संजय गांधी और ना ही Sonia Gandhi के खिलाफ कभी भी कोई केस दर्ज हुआ, ना मुकदमा चला। हालांकि यह अभी भी किया जा सकता है, क्योंकि भारतीय कानूनों के मुताबिक आर्थिक घपलों पर कार्रवाई हेतु कोई समय सीमा तय नहीं है। जनवरी 1980 में श्रीमती इंदिरा गांधी पुनः सत्तासीन हुई। सोनिया ने सबसे पहला काम यह किया कि उन्होंने अपना नाम वोटर लिस्ट में दर्ज करवाया। यह साफ-साफ कानून का मखौल उड़ाने जैसा था और उनका वीसा रद्द किया जाना चाहिए था, क्योंकि उस वक्त भी वे इटली की नागरिक थी। प्रेस द्वारा हल्ला मचाने के बाद दिल्ली के चुनाव अधिकारी ने 1982 में उनका नाम मतदाता सूची से हटाया, लेकिन फिर जनवरी 1983 में उन्होंने अपना नाम मतदाता सूची में जुड़वा लिया, जबकि उस समय भी वे विदेशी ही थी। आधिकारिक रूप से उन्होंने भारतीय नागरिकता के लिए अप्रैल 1983 में आवेदन दिया था। हाल ही में ख्यात कानूनविद ए जी नूरानी ने अपनी पुस्तक सिटीजन्स राइट्स, जजेस एंड अकाउंटेबिलिटी रिकॉर्ड्स पृष्ठ 318 पर यह दर्ज किया है कि Sonia Gandhi ने जवाहरलाल nehru के प्रधानमंत्रित्व काल के कुछ खास कागजात एक विदेशी को दिखाए, जो कागजात उनके पास नहीं होने चाहिए थे और उन्हें अपने पास रखने का सोनिया को कोई अधिकार नहीं था। इससे साफ जाहिर होता है उनके मन में भारतीय कानूनों के प्रति कितना सम्मान है और वे अभी भी राजतंत्र की मानसिकता से ग्रस्त है। सार यह कि Sonia Gandhi के मन में भारतीय कानून के संबंध में कोई इज्जत नहीं है। वे एक महारानी की तरह व्यवहार करती है।
यदि भविष्य में उनके खिलाफ कोई मुकदमा चलता है और जेल जाने की नौबत आ जाती है तो वे इटली भी भाग सकती हैं। पेरू के राष्ट्रपति फूजीमोरी जीवन भर यह जपते रहे कि वे जन्म से ही पेरूवासी हैं, लेकिन जब भ्रष्टाचार के मुकदमे में उन्हें दोषी पाया गया तो वे अपने गृह देश जापान भाग गए और वहां की नागरिकता ले ली। भारत से घृणा करने वाले मोहम्मद गोरी, नादिर शाह और अंग्रेज रॉबर्ट क्लाइव ने भारत की धन संपदा को जमकर लूटा, लेकिन सोनिया तो भारतीय है। फिर जब राजीव और इंदिरा प्रधानमंत्री थे तब बक्से के बक्से भरकर रोज बरोज प्रधानमंत्री निवास से सुरक्षा गार्ड चेन्नई के हवाई अड्डे पर इटली जाने वाले हवाई जहाजों में क्या ले जाते थे? एक तो हमेशा उन बक्सों को रोम के लिए बुक किया जाता था, एयर इंडिया और अलिटालिया एयरलाइंस को ही जिम्मा सौंपा जाता था, और दूसरी बात यह कि कस्टम्स पर उन बक्सों की कोई जांच नहीं होती थी। अर्जुन सिंह जो कि मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और संस्कृति मंत्री भी, इस मामले में विशेष रुचि लेते थे। कुछ भारतीय कलाकृतियां, पुरातन वस्तुएं, पिछवाई पेंटिंग्स, शहतूत शॉलें, सिक्के आदि इटली की दो दुकानों, जिनकी मालिक सोनिया की बहन अनुष्का है, में आम तौर पर देखी जाती है। ये दुकानें इटली के आलीशान इलाकों रिवोल्टा, दुकान का नाम एटनिका, और ओरबेसानो, दुकान का नाम गणपति में स्थित है, जहां इनका धंधा नहीं के बराबर चलता है, लेकिन दरअसल यह एक आड़ है।